तो फ्रेंड जैसे कि आप लोगों को पता है कि आज सुनने में आ रहा है कि आप लोगों का रिजल्ट आप डेक्लियर हो जाएगा यानी 15 अक्टोबर को तो यह सच है कि नहीं है और कब तक आजाएगा रिजल्ट यह सब आपको इस वीडियो में देखने को मिल जाएगा पूरी जानकारी कितनी का टॉफ जाएगी तो चैनल को लाइक सब्सक्राइब और शेयर करना बिल्कुल ना भूलेगा ताकि आपको इसी तरह की अपडेट्स मिलती रहे तो फ्रेंड सबसे पहले तो मैं आप लोगों को बता दूँ कि अभी तो है आयोग जो है पूरी तरह से अस्थ व्यस्थ है पीजटी के जो इंटेव्यूस चल रहे हैं उसमें इंटेव्यू के प्रोसेस में इतने ताम जहां में आयोग बिजी है इस वज़े से आप लोगों का टीजटी का रिजल्ट नहीं आ पा रहा है और यह सूचना मिरी है कि आप लोगों को जो है संडे तक संडे तक जो है इसमें बेजी रहेंगे तो संडे से पहले आप लोगों का रिजल्ट देखने को नहीं मिल सकता है तो संडे के पहले कि आप लोगों का टीजटी का रिजल्ट आएगा पीजटी का रिजल्ट अभी नहीं आएगा टीजटी का रिजल्ट को आने में लगेगा समय क्योंकि अभी PGT की पूरी प्रक्रिया चल जही है PGT का इंटेव्यू पूरा होने के बाद कंड़क्ट होने के बाद ही कहीं PGT का रिजल्ट आप आएगा तो PGT के रिजल्ट आने में भी टाइम है और रही बात कट आफ की तो मैंने कट आफ का वीडियो अलवड़ी बना रखा है मैंने लिंक उसका description box में provide कर रखा है जिसने नहीं देखा है वो जाके देख ले और मैं आपसे यह बताना चाहूंगी कि आप जैसे की आयोग की तरफ से यह सूचना आए थी कि जैसे ही रिजल्ट जारी किया जाएगा उसके दस दिन के बाद ही आप लोगों को document verification के लिए बुलाया जाएगा जिन चात्रों का selection हो जाएगा बहुत सारे चात्र परिशान है कट ओफ को लेकर तो देखिए का कट ओफ अगर आप लोगों को उससे मैच कर रहा है तो तो आप लोग का selection होने के chances हैं यह कट ओफ वीडियो जो है अनुमान पर बनाए गई है जैसे कि मैंने PGT कभी बनाया था अनुमान पर और वही कट ओफ देखे कितनी अधिकतर सही निक documents होंगे मैं proper पूरे documents पर वीडियो बनाने वाली हूं मेरे चानल पर बने रहेंगे तो आपको वो वीडियो भी मिल जाएगी हाला कि मैंने पहले भी वीडियो बना रखी है लेकिन इस बार जो वीडियो बनाओंगी वहार एक प्रॉपर एक-एक document पर बनाओंगी तो चानल क लाइक सब्सक्राइब और शेयर करना बिल्कुल ना भूलिएगा ताकि आपको इसी तरह की updates मिलती रहें और आफ़ वाहों पर बिलीब ना करें जो चूथ है वह आपको मेरे चानल के थ्रू मिलता रहेगा थाइंक यू